सो, दोस्त आज की इस वीडियो में ना हम बात करने वाले हैं उचित भिन्न। जी हाँ दोस्तों, उचित भिन्न और दोस्तों विषम भिन्न, उचित भिन्न और विषम भिन्न, और दोस्तों आज बात करेंगे मिश्रित भिन्न। तो आज इस वीडियो में हम तीन चीज़ जानने वाले हैं। एक तो उचित भिन्न हो गया और दूसरा आपको हो गया दोस्तों विषम भिन्न यानी अनुचित भिन्न, और दोस्तों तीसरा होता है मिश्रित भिन्न। तो आज इन तीनों के विषय में आज हम जानने वाले हैं। तो दोस्तों अगर उससे पहले आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो कोई बात नहीं है, वीडियो अच्छे से समझ में आएगी। तो चलिए हम देख लेते हैं सबसे पहले उचित भिन्न और इसके बाद धीरे धीरे आगे चलते हैं। अगर आपको कहीं भी समझ में नहीं आएगा तो मेरे को वीडियो के कमेंट में बताइएगा, और हाँ वीडियो अच्छा लगेगी तो बताइएगा ज़रूर कि वीडियो ये ख़राब था कि अच्छा था। तो चलिए देख ही लेते हैं कि आज उचित भिन्न क्या होता है। तो चलिए सबसे पहले हम जो पहले बताया, क्या बताया हमने, उचित भिन्न, उचित भिन्न। दोस्तों आपको ये दिख रहा है, उचित भिन्न आपको दिख रहा है। तो चलिए आपको उदाहरण से समाज समझाने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले उदाहरण फर्स्ट, नाइन अपॉन दस और हो जाएगा जीरो बटा थ्री और पाँच बटा आठ। तो दोस्त आपको ये सब दिख रहा है, आपको ये सब दिख रहा है, आपको ये सब दिख रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको ये दिख रहा है, ये दिख रहा है, यानी तीन बाटा चार, एक बाटा दो, नौ बाटा दस, तीन, जीरो बाटा तीन और पाँच बाटा आठ। दोस्तों आपको ये दिख रहा है ना, जल्दी से बताइए दिख रहा है ना? अगर आपको दिख रहा है तो क्या आपको दिख रहा है? ऊपर में देखिए तो क्या सब छोटे हैं, ऊपर में देखिए तो क्या सब छोटे हैं? दोस्तों उससे पहले आपको भिन्न बता दे रहे हैं कि जो भिन्न है ना यह क्या होता है। तो चलिए भिन्न को समझ लेते हैं कि भिन्न क्या होता है। दोस्तों भिन्न कहने का मतलब समझ रहे हैं, अंश और हर। ऊपर वाला को बोलते हैं अंश और नीचे वाला को बोलते हैं हर, समझे? तो अंश और हर को बोलते हैं दोस्तों क्या, अंश और हर को बोलते हैं आपको भिन्न, समझे? तो आपको ऊपर में क्या दिख रहा है, ऊपर में आपको क्या दिख रहा है, ऊपर में आपको क्या दिख रहा है, हुँ? ऊपर में आपको दिख रहा है दोस्तों कि ऊपर में जो आपको संख्या है सब के सब क्या है, छोटे हैं, और नीचे में सब के सब क्या है, बड़े हैं। तो दोस्तों उचित भिन्न तो आप समझ गए हैं कि मतलब किसे कहते हैं, यानी हम ये कह सकते हैं कि ऊपर में बड़ा, ऊपर में बड़ा और नीचे में, सॉरी सॉरी ऊपर में छोटा और नीचे में बड़ा, ऊपर में छोटा और नीचे में बड़ा, तो उसे हम कहते हैं क्या, Proper Fraction, यानी बात करें तो उचित भिन्न। तो उचित भिन्न का अगर आप परिभाषा लिखना चाहते हैं तो मेरे दोस्त चलिए लिख लीजिए मेरे साथ। तो लिखिए उचित भिन्न, उचित भिन्न में ऊपर वाला, ऊपर, ऊपर वाला <coughs> छोटा और नीचे वाला बड़ा। तो दोस्त आप समझे, यानी हम ये कह सकते हैं दोस्तों कि ऊपर में बड़ा हो, यानी ऊपर यानी ऊपर बात करें तो ऊपर क्या होता है दोस्तों, ऊपर आपको होता है अंश, तो ऊपर दोस्तों बड़ा और नीचे आपको होता है छोटा। तो बस समझ लीजिए कि अगर कोई संख्या ऊपर छोटा हो और नीचे बड़ा होना, तो समझ लीजिए कि वह है उचित भिन्न है। तो आपको इतना तो आता ही होगा दोस्तों। तो चलिए उचित भिन्न तो हम समझ लिए, अब देखते हैं दोस्तों कि विषम भिन्न क्या होता है। दोस्तों विषम भिन्न क्या होता है, तो चलिए वीडियो को देख ही लेते हैं कि विषम भिन्न क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको परिभाषा बतला दे रहे हैं और इसके बाद जो है सो कि आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो चलिए परिभाषा हम देख लेते हैं विषम भिन्न का। तो विषम भिन्न का परिभाषा आप लिखिए, विषम भिन्न, विषम भिन्न का परिभाषा आपको दोस्तों हो जाएगा, हर से बड़ा होता है अंश, हर जो होता है ना उससे मतलब बड़ा होता है अंश, यानी हम ये कह सकते हैं कि ऊपर वाला, ऊपर वाला, ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा हो। तो दोस्त आपको समझ में आया विषम भिन्न क्या होता है, यानी ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा, तो ये होता है आपको विषम भिन्न। जी हाँ दोस्तों, इससे हल्का तो अब कुछ हो ही नहीं सकता है दोस्त। तो एग्जाम्पल के लिए दोस्तों हम आपको समझा दे रहे हैं कि ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा। तो दोस्तों देखिए उदाहरण के लिए हम समझा दे रहे हैं ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा क्या हो सकता है। तो दोस्तों ऊपर वाले बड़ा, थोड़ा पेन के हम मार्कर चेंज कर रहे हैं दोस्त, पेन का जो कलर है ना वो चेंज कर ले रहा हूँ। तो दोस्त ऊपर वाला बड़ा, तो ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा, ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा। क्या दोस्तों आपको ऊपर बड़ा और नीचे छोटा दिख रहा है? दिख रहा है ना दोस्तों? तो ये हो गया दोस्तों आपको क्या, ये हो गया आपको विषम भिन्न, यानी दोस्तों आपको हो गया अनुचित भिन्न। तो इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको इतना क्लियर हो गया होगा तो मेरे को वीडियो के कमेंट में बताइएगा। अब चलते हैं हम आगे। तो दोस्तों आगे जाननी है हमको विषम भिन्न, सॉरी आगे जाननी है हमको मिश्रित भिन्न क्या होते हैं। तो चलिए आप देख लेते हैं कि मिश्रित भिन्न जो है वह क्या होता है। तो दोस्तों मिश्रित भिन्न समझने के लिए सबसे पहले आपको हम क्या बोलते हैं, क्या विषम भिन्न के उदाहरण से समझाते हैं। तो चलिए विषम भिन्न हमने क्या आपको बताया, विषम भिन्न में हमने बताया कि ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा। तो ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा ये हो सकता है, और चार बटा तीन और दोस्तों पाँच बटा आठ और आठ बटा तीन।
दोस्तों सॉरी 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 इसमें बड़ी हो गई, पाँच बटा आपको दो होनी थी, पाँच बटा दो, तो पाँच बटा दो। जी हाँ दोस्तों, आज के इस लेक्चर में आपको दिख रहा है कि देखिए ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा, ऊपर वाला बड़ा और नीचे वाला छोटा, तो ऊपर वाला बड़ा है और नीचे वाला क्या है, छोटा है। तो ये हो गया दोस्तों आपको क्या, विषम भिन्न। तो विषम भिन्न को अथी मिश्रित भिन्न को समझने के लिए विषम भिन्न तो आपको इतना आ गया। तो चलिए अब मिश्रित भिन्न क्या होता है इसको समझ ही लेते हैं दोस्तों। अगर हम सात में अगर दो से भाग लगाएं दोस्त तो क्या होगा, देखिए तो समझते हैं दोस्त। तो देखिए क्या होता है, अगर दो से अगर सात में भाग लगाएं दोस्तों तो दो तिया छः, कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो दोस्तों हम क्या इस तरह से लिख सकते हैं, क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं दोस्तों। तो ये हो गया आपको क्या, मिश्रित भिन्न। जी हाँ दोस्तों, तीन दूना छः, सॉरी सॉरी यार गलती हो गई, गलती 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 गलती, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई। तो दोस्तों आपको मतलब इस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से दोस्तों हम इसको लिख सकते हैं, इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूँ, यानी तीन दूना छः और एक सात। तो दोस्त इस तरह से हम लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना दोस्त। तो ये हो गया आपको क्या, ये हो गया आपको क्या, मिश्रित भिन्न। तो चलिए अब देख लेते हैं कि चार और तीन को कैसे मतलब मिश्रित भिन्न में लिख सकते हैं। तो ये सब विषम भिन्न है और चलिए देखते हैं मिश्रित भिन्न कैसे लिखते हैं। तो मिश्रित भिन्न लिखते हैं, देखिए इस तरह से लिख रहे हैं। तो आपको क्या है, चार बटा तीन है, तो हम तीन से भाग लगा देंगे चार में, तो तीन एकम कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन, यानी एक बार में लगाएंगे दोस्तों तो यहाँ तीन, इस यहाँ आ जाएगा एक, यानी हम ये कह सकते हैं दोस्तों तीन हो जाएगा इधर और यहाँ हो जाएगा यहाँ, ये हो जाएगा ये। तो दोस्तों ये हो गया आपको क्या, मिश्रित भिन्न। अगर मिश्रित भिन्न में और भी डाउट है तो चलिए एक और उदाहरण से समझते हैं और समझने का हम प्रयास करते हैं। तो अब अगला है दोस्तों पाँच बटा दो, पाँच बटा पाँच बटा क्या है, दो है, यानी कि हम दो मतलब पाँच में भाग लगाते हैं दो से, तो दो दूना क्या आपको कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा, बच गया एक, बच गया ना एक दोस्तों। तो देखिए दो यहाँ लिख देंगे। अब दोस्तों देखनी है आपको, लिख देंगे क्या, यहाँ लिख देंगे एक और यहाँ लिख देंगे आपको दो। दोस्तों आपको दिख रहा है, आपको दिख रहा है, आपको देखिए यहाँ दो है, दो दूना के चार और एक पाँच, तो ये हो गया आपको दोस्तों मिश्रित भिन्न। यह क्या हो गया दोस्तों, मिश्रित भिन्न आपको हो चुकी है। तो आप इससे अच्छा तो समझने का प्रयास अब कहीं नहीं हो सकती, क्योंकि इससे आसान और क्या हो सकता है। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।